नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज के रोजगार समाचार के इस वीडियो में कई अहम खबरें हैं। तो सबसे पहले हम UPTET की बात करते हैं। UPTET 2020 का विज्ञापन अभी निकाला जाए या ना निकाला जाए, इस पे असमंजस अभी भी बरकरार है। लेकिन परीक्षा तो अभी इसकी दूर होगी, क्योंकि कोरोना की वजह से जो है इसमें हालात परीक्षा कराने के नहीं है। तो देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यूपी टीईटी 2020 को लेकर असमंजस्य बना हुआ है। जिस तरह से कोरोना संक्रमण पांव पसार रहा है और लॉकडाउन लगातार बढ़ रहा है, ऐसे में 11 मई को विज्ञापन व 18 मई से ऑनलाइन आवेदन होने के आसार नहीं है। हालाँकि परीक्षा संस्था ने इस स्थिति, इस पर स्थिति कोई स्पष्ट नहीं की है। परीक्षा नियामक कार्यालय व एनआईसी में अफसर व कर्मचारी संक्रमित हैं, उनसे आवेदन प्रक्रिया टल, इससे आवेदन प्रक्रिया टल सकती है। तो आवेदन प्रक्रिया अभी टलने के आसार तो हैं, लेकिन कोई भी न्यूज़ अभी तक नहीं आई है कि आवेदन प्रक्रिया टलेगी या फिर समय पर आवेदन शुरू होगा। तो जो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन 18 मई से शुरू होना था दोपहर के बाद से, उसकी अंतिम तारीख 1 जून तय की गई थी। 18 मई से 1 जून केवल और केवल 12 दिन। और अगर ये रजिस्ट्रेशन शुरू होता है तो छात्रों को सलाह दी जाती है कि वो एक दो दिन के बाद तुरंत रजिस्ट्रेशन करवा लें, क्योंकि लास्ट में आप जानते हैं कि वेबसाइट का क्या हाल होता है और हर बार यही होता है। आप सतर्क रहिए, जो भी आपके पास डॉक्यूमेंट्स वगैरह चाहिए वो सब अरेंज कर लीजिए और जैसे ही आवेदन शुरू हो तुरंत आवेदन करवा लीजिए। इसके साथ देखिए, यहाँ पे दूसरी न्यूज़ है कि यहाँ पे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एक परीक्षा थी जिसमें कि प्रधानाचार्य श्रेणी 2 और उप प्रधानाचार्य सहायक निदेशकों की भर्ती थी, जिसमें इंजीनियरिंग ग्रेजुएट के छात्रों के लिए ये वैकेंसी निकाली गई थी। और इसमें जो परीक्षा थी उसमें पचास हज़ार से अधिक लोगों ने आवेदन किया था, लेकिन आठ हज़ार एक सौ चौरानवे अभ्यर्थी आवेदन में अपनी इंजीनियरिंग की ब्रांच नहीं लिखे हुए हैं। शाखा को उन्होंने स्पष्ट नहीं किया है कि उनकी इंजीनियरिंग मैकेनिकल इंजीनियरिंग से है, इलेक्ट्रॉनिक्स से है या किससे है। तो उसके लिए 12 दिन का अतिरिक्त मौका दे दिया गया है। पहले 30 अप्रैल तक का मौका दिया गया था और अब 12 दिन का अतिरिक्त मौका दिया गया है। 12 मई तक उनको ये स्थिति स्पष्ट करनी है। अभ्यर्थियों को बताना था कि उन्होंने अभियंत्रण शाखा जो है उनकी यांत्रिक ऑटोमोबाइल उत्पादन किसमें से किया है, विद्युत, इलेक्ट्रॉनिक्स, दूरसंचार से किया है। तो अगर आपका नाम भी इस प्रक्रिया, इस भर्ती प्रक्रिया में आप शामिल हैं और आपका नाम आठ हज़ार एक सौ चौरानवे की लिस्ट में है तो आप अपनी शाखा का वहाँ पे स्पष्ट उल्लेख कर दीजिए, अन्यथा आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग की भर्ती भी यहाँ पे आधार पे फंसी हुई है। इसमें भर्ती में उनचास विषय शामिल किए गए हैं, लेकिन बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री और माइक्रोबायोलॉजी जैसे विषयों को शामिल नहीं किया गया है। इन विषयों को शामिल कराने के लिए प्रतियोगी आवाज़ उठा रहे हैं। आयोग के साथ उच्च शिक्षा निदेशालय पर प्रदर्शन किया है।
लेकिन उसके अनुरूप कार्रवाई नहीं हुई। इधर भर्ती से जुड़ी सारी कार्रवाई रुकी हुई है, नई भर्ती का काम रोक दिया गया है। इससे इन विषयों का मामला भी फंस गया है। इससे प्रतियोगी चिंतित हैं, उन्हें डर है कि कहीं नई भर्ती में यह विषय बाहर ना कर दिए जाएँ। प्रतियोगियों का कहना है कि बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री और माइक्रोबायोलॉजी जैसे विषयों की हजारों अभ्यर्थी तैयारी कर रहे हैं, लेकिन उसे भर्ती में शामिल न करने से निराशा बढ़ रही है। स्वास्थ्य विभाग में बहुत सारे पद खाली पड़े हुए हैं, साढ़े सात हजार पद यहाँ पे खाली हैं। हाई कोर्ट ने अपर मुख्य सचिव चिकित्सा स्वास्थ्य को नोटिस दिया है और इसमें से 540 पदों के लिए एक बार भर्ती निकाली भी गई थी, लेकिन भर्ती हुई नहीं। इसमें लिखा हुआ है कि स्वास्थ्य एवं परि-, परिवार कल्याण विभाग में बहुउद्देशीय स्वास्थ्य कार्यकर्ता के 9080 पद का सृजन किया था। साढ़े सात पद बीते 30 वर्षों से रिक्त चल रहे हैं। परिवार कल्याण विभाग ने इन पदों में से 540 पदों को 3 बार भरने का प्रयास किया, जिसमें 2 बार परीक्षा करवाने के बाद परीक्षा स्थगित करनी पड़ी। तीसरी बार 540 पदों पर यह परीक्षा 2015 में हुई थी। यह मामला अभी भी कोर्ट में विचाराधीन है। और इन पदों पर जो है पहले तो जो है यहाँ पे रखा गया संविदा पे, और बाद में यह था कि संविदा के बाद इसको स्थायी कर दिया जाएगा, लेकिन इसको स्थायी अभी तक नहीं किया गया है। TGT PGT की जो भर्ती है उससे संबंधित एक बड़ी खबर है। कोरोना कर्फ्यू इसमें चल रहा है और तीसरी बार डेट 10 दिन के लिए बढ़ा दी गई है। तो अब छात्र चाहते हैं कि कोरोना कर्फ्यू में स्थगित हो TGT प्रवक्ता के आवेदन। तो छात्रों ने मांग की है कि भाई जो आवेदन की डेट आपने 12 मई तक बढ़ाया है, 12 मई तक आवेदन हम कर सकते हैं, लेकिन कोरोना काल में सारे साइबर कैफ़े बंद हैं, तो हम आवेदन कैसे करें। इसलिए इस भर्ती की जो प्रक्रिया है, जब तक कोरोना लगा है तब तक इसको स्थगित कर दिया जाए। अगर ऐसा हुआ तो ये अनिश्चित काल के लिए आवेदन प्रक्रिया स्थगित कर दी जाएगी, क्योंकि जब तक कोरोना काल का कर्फ्यू लगा रहेगा तब तक ये प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ेगी। उसके बाद जब ये कर्फ्यू हटेंगे तब ये प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, उसके बाद आवेदन लिए जाएंगे, फिर लास्ट डेट के बाद जो है इस पर फॉर्म सबमिट करने की जो लास्ट डेट आ जाएगी उसके बाद ही इस पर कुछ काम हो पाएगा। ऐसे में जो ये परीक्षा है इतनी जल्दी होने वाली नहीं है। एम टी एस 2019 के अभ्यर्थी को अभी, अभी तक नियुक्ति नहीं मिली है। मल्टीटास्किंग स्टाफ की परीक्षा कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी हर साल करवाता है और बम्पर भर्ती इसमें होती है। 2019 के जो भर्ती हुई है उसमें अभी तक विभाग छात्रों को नहीं मिला है। अभ्यर्थियों ने ट्विटर पर अभियान भी शुरू कर दिया है। एमटीएस के लिए चयनित अभ्यर्थियों की ओर से hash tag S S C M T S 2019 department allocation के साथ ट्विटर पर अभियान चलाया गया। चयनित अभ्यर्थियों का कहना है कि आयोग की ओर से परिणाम घोषित होने के 20 दिन के भीतर विभाग का आवंटन करके नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी जाती है।
एमटीएस 2019 का परिणाम 6 मार्च 2021 को घोषित होने के दो महीने बाद भी विभाग आवंटन की कोई जानकारी नहीं मिल रही है। इसलिए छात्रों को चिंता है कि उनकी, उनके आवंटन, विभागों का आवंटन कब किया जाएगा। सेंट्रल गवर्नमेंट के कई विभाग में इस भर्ती के माध्यम से छात्रों को भेजा जाता है। मराठा आरक्षण को कोर्ट ने असंवैधानिक साबित कर दिया है और कोई पुख्ता आधार नहीं है इस प्रकार का आरक्षण देने के लिए। संविधान पीठ ने कहा कि ना तो गायकवाड़ आयोग ना ही हाईकोर्ट के पास पचास फीसदी आरक्षण की सीमा पार कर कर मराठा समुदाय को आरक्षण देने का पुख्ता आधार था। हमें नहीं लगता कि ऐसी कोई अप्रत्याशित स्थिति उत्पन्न हुई थी कि आरक्षण की सीमा 50 प्रतिशत से बढ़ाई जाए। पाँच सदस्यीय पीठ में न्यायमूर्ति अशोक भूषण के अलावा न्यायमूर्ति एल नागेश्वर राव, न्यायमूर्ति एस अब्दुल नजीर, न्यायमूर्ति हेमंत गुप्ता, न्यायमूर्ति एस रविंद्र भट्ट शामिल थे। राज्य नहीं कर सकते हैं पिछड़े वर्गों की पहचान। पिछड़े वर्गों की पहचान के लिए जो सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने बहुमत से तीन रेशियो दो के आधार पर कहा कि एक सौ दोवें संविधान संशोधन के बाद राज्यों के पास सामाजिक व शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की पहचान करने का अधिकार नहीं है। वन हंड्रेड सेकेंड जो अमेंडमेंट था उसमें यह अधिकार उनके पास से हटा दिया गया है। किसी समुदाय को पिछड़े वर्ग की सूची में डालना या निकालना अंतिम तौर पर राष्ट्रपति पर निर्भर करता है। जस्टिस भूषण और जस्टिस नजीर का मानना है कि राज्य को कोटा देने के लिए पिछड़े वर्ग की पहचान करने का अधिकार है। दो जस्टिस मानते हैं कि इनको अधिकार है, लेकिन तीन जस्टिस मानते हैं कि अधिकार नहीं है। तो थ्री रेशियो टू में यह मामला डिस्प्यूटेड हो गया। Justice Rao, justice Gupta, justice Bhatt की राय जुदा है। ये बोलते हैं अनुच्छेद 342 ए वन में अस्पष्टता नहीं है, साफ है सामाजिक व शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची होगी जिसे राष्ट्रपति जारी करेंगे। जस्टिस भट्ट ने कहा कि सिर्फ राष्ट्रपति को वर्गों की पहचान का अधिकार है। हालाँकि न्यायाधीशों ने एक सौ दोवें संविधान संशोधन को भी बरकरार रखा, जिसके तहत राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा दिया गया था। 2018 में महाराष्ट्र विधानसभा ने उच्च शिक्षा व नौकरियों में मराठाओं को 16 फीसदी आरक्षण का कानून बनाया था। बॉम्बे हाईकोर्ट ने कानून तो सही माना पर कोटा घटा दिया। हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी गई। अब शीर्ष कोर्ट ने हाईकोर्ट के फैसले को दरकिनार कर दिया गया है। और यहाँ पे जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यह निर्विवाद निर्विवाद रूप से सही है कि समाज बदलता है, कानून बदलता है और लोग बदल जाते हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि समाज में जो कुछ अच्छा हुआ लाभदायक हो उसे भी बदल दिया जाए। मराठा आरक्षण को सही ठहराए जाने के हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ दायर याचिकाओं पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस समुदाय का ग्रेड ए, बी व सी, डी की नौकरियों में क्रमशः जो इनका जो प्रतिनिधित्व है। ग्रेड ए की नौकरी में तैंतीस दशमलव तेईस प्रतिशत है, उनतीस दशमलव तीन प्रतिशत बी में, सैंतीस दशमलव छः प्रतिशत सी में और डी में छत्तीस दशमलव तिरपन प्रतिशत प्रतिनिधित्व है। सार्वजनिक सेवाओं में ऐसे कई पदों को प्राप्त करना समुदाय के लिए गर्व की बात है। ऐसे में यह कतई नहीं कहा जा सकता कि इस समुदाय का नौकरियों में अपर्याप्त प्रतिनिधित्व है। तो इस तरह से जो है इस आरक्षण को अब हटा दिया जाएगा और मराठों को अब इस तरह का कोई आरक्षण नहीं मिलेगा। दोस्तों, ये थी आज की अपडेट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट्स के साथ। धन्यवाद।